नमस्कार, जय हिंद साथियों। विश्व में अगर सबसे बड़ा कोई युवा ऑर्गेनाइजेशन है तो वो है भारतीय राष्ट्रीय युवा Congress. कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक, देश के कोने कोने में, हर प्रदेश में, हर जिले में, हर ब्लॉक में एक जाबाज युवा Congress कार्यकर्ता हमेशा आपके लिए लड़ते हुए देखा जाएगा। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास जी के नेतृत्व में आदरणीय सोनिया गांधी जी और आदरणीय राहुल गांधी जी के मार्गदर्शन पे देश के कोने कोने में जब भी अन्याय होता है तो भारतीय राष्ट्रीय Congress के जाबाज कार्यकर्ता हमेशा आपके लिए, जनता के लिए लड़ते हुए देखा गया। लेकिन जब से देश में महामारी आई है तब से लेकर अब तक भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास जी के नेतृत्व में हजारों की संख्या में लोगों को मदद पहुंचाया जा रहा है। हर दिन Twitter के माध्यम से, अलग अलग सोशल प्लेटफॉर्म पे, Facebook पे, व्हाट्सएप पे हजारों की संख्या पे रोज कोई ना कोई टैग करता है और रिक्वेस्ट करता है अपनी जान बचाने के लिए, दवाइयों के लिए, ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए, प्लाज्मा के लिए और जो जो महामारी में उपयुक्त होने हर चीज पे भारतीय राष्ट्रीय Congress के दिल्ली के कार्यालय पे हर दिन रिक्वेस्ट आते हैं। तो तुरंत भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास जी प्रतिक्रिया देकर 10 से 15 मिनट पे लोगों को हर चीज वहां पर मौजूद कराने के लिए पूरा प्रयास करते हैं। आपने देखा गया पिछली बार 2020 में जिस तरह से महामारी की पहली लहर आई, भारतीय राष्ट्रीय युवा Congress का कार्यालय को एक महाकिचन के रूप में बदला गया, जिसमें रोटियों की मशीन लगाकर हजारों की संख्या में लोगों को वहां पर अन्नदान करते हुए आप देखे गए, जिसकी प्रशंसा देश के जाने माने पत्रकार और देश के जाने माने लोग निरंतर कर रहे हैं। जब देश में कोरोना महामारी की दूसरी लहर आती है तो आदरणीय राहुल गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय Congress के कार्यकारिणी सभा में मौजूद होकर देश के सभी युवा Congress जाबाज कार्यकर्ता को तैयार रहने के लिए वो सूचना देते। इसी के तहत भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास जी लोगों को मदद पहुंचाने के लिए देश के सभी जाबाज युवा Congress कार्यकर्ता को वो काम करने के लिए प्रोत्साहन करते। इसी के तहत लोगों को ऑक्सीजन पहुंचाना, प्लाज्मा पहुंचाना, वेंटिलेटर दिलाना और या बेड दिलाना, हर चीज मौजूद कराने के लिए दिन रात वो मेहनत करते। राष्ट्रीय अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास जी हमेशा अपने जान की ना परवाह करते हुए लोगों की सेवा में तुरंत पहुंचते हैं, जिसकी प्रशंसा जाने माने पत्रकार हो या देश की सभी जाने मानी मीडिया के लोग हो, सेलिब्रिटीज लोग हो, आज उनकी गुणगान गा रहे हैं। समय हम सबको एकजुट होकर लोगों की सेवा करने का मनोभाव रखना। लेकिन जिस तरह से दिल्ली के क्राइम ब्रांच ने भारतीय राष्ट्रीय Congress के कार्यालय पे छानबीन करने के लिए पहुंचती है, वो बहुत दुखी की बात है और हम उसका कड़ो विरोध करें। लेकिन दिल्ली के हाई कोर्ट ने भी उन्हें क्लीन चिट देते, जिसका हम स्वागत करते हैं, क्योंकि श्रीनिवास जी ने अपनी जान की ना परवाह करते हुए लोगों की सेवा में निरंतर लगे। वो दिल्ली के कार्यालय को ही अपना घर बना लेते, दिन रात लोगों की सेवा में वो मौजूद रहते। मैं आशा करता हूं सारी देश की जनता को वो एक दूसरे के साथ आए, और एक दूसरे की मदद करें। और मैं ये भी आशा करता हूं, देश चलाने वाले सत्ताधारी लोग, देश की सरकार जिनके पास सारी सहूलत मौजूद है, पैसा है, पावर है, लेकिन जनता की सेवा करने के लिए कहीं ना कहीं वो पीछे हट रहे हैं। आपको भी सेवा करना है और देश की जनता को बचाने का काम आप सबको करना चाहिए। जय हिंद, नमस्कार।